दोस्तों, आप लोग कई बार कमेंट किए हुए हैं कि हमारा बजट कम है, दस हज़ार के अंदर कोई पीसी बताइए। तो दस हज़ार तक का अगर बजट है, दस हज़ार से ऊपर नहीं जाना है, तो आप हमेशा renewed PC बाय करें। बहुत ही बेहतरीन पीसी आपको मिल सकता है, जिसके बारे में हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं। समझने के लिए वीडियो के साथ अंत तक बने रहें और प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर भी कर दिया करें, क्योंकि काफ़ी भाइयों का ये रिक्वायरमेंट रहता है, इसीलिए आप शेयर करेंगे तो लोगों को पता भी चलता रहेगा। उसके साथ में ही प्लीज़ आप कमेंट करना ना भूलें कि नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए, क्योंकि ये सारी की सारी वीडियोस आप लोगों के कमेंट के आधार पर ही आती है। आइए दोस्तों, हम लोग बात करते हैं। तो इसके अंदर मैं मात्र दो पीसी के बारे में बात करने वाला हूं जो आपके लिए बहुत अच्छा हो सकता है अगर आपका बजट दस हज़ार के अंदर अंदर ही है, ऊपर नहीं जाना है तो। यह है एचपी का renewed के अंदर 800 G3 टीनी डेस्कटॉप। ये i3 six generation के साथ में है, आठ जीबी रैम है, दो सौ चालीस जीबी एस एस डी के साथ में ये आएगा। और सबसे बड़ी बात, Windows 11 Pro already upgraded है लाइफ टाइम के लिए। एम एस ऑफिस वाईफाई और यूएसबी 3.0 के साथ में ये आएगा। और इसके अंदर जो है आप तीन डिस्प्ले कनेक्ट कर सकते हैं, दो जो है डिस्प्ले पोर्ट के माध्यम से और एक जो है वीजीए के माध्यम से आप इसके अंदर डिस्प्ले कनेक्ट करके तीन डिस्प्ले चला सकते हैं। यानी कि इसको यूज करके आप अच्छे से आप ट्रेडिंग का भी काम कर सकते हैं। ये कहीं ना कहीं बहुत अच्छा पीसी आपके लिए हो सकता है। इसके प्राइस की बात करें तो मात्र नौ हज़ार पाँच सौ रुपये में ये आपको देखने को मिल जाएगा, तो इसको आप बाय कर सकते हैं। अगर हम नेक्स्ट की बात करें तो वो आ जाता है लेनोवो का थिंक सेंटर के अंदर M700। ये i3 six generation का प्रोसेसर इसके अंदर भी लगा हुआ है। आठ G B D D R four RAM के साथ में दो सौ छप्पन G B S S D लगी हुई है। दो सौ छप्पन जी बी वाला जो वेरिएंट होता है या पाँच सौ बारह जी बी इसका जस्ट डबल करते हैं तो ये वेरिएंट का जो स्पीड है वो बहुत अच्छी होती है। M dot two N V M S S D होती है। Windows 11 के साथ में एम एस ऑफिस के साथ में ये आएगा और इसका प्राइस नौ हज़ार आठ सौ रुपये है। अगर दोनों में कंपैरिजन अगर आप कर लें कि दोनों में से कौन सा अच्छा है, तो स्पीड के मामले में कहीं ना कहीं ये बेहतर है, लेकिन उसके साथ में जो पिछला वाला मॉडल है उसके साथ आप तीन डिस्प्ले कनेक्ट कर पाएंगे और इसके साथ में आप जो है दो डिस्प्ले कनेक्ट कर पाएंगे। तो अगर ट्रेडिंग का काम करना है तीन डिस्प्ले के साथ में तो आप पिछला वाला बाय करें, या फिर नॉर्मल अगर आपको काम करना है, अगर आपके पास दुकान है, दुकान के लिए काम करना चाहते हैं, ऑफिस है, ऑफिस में लगाना चाहते हैं, वर्क फ्रॉम होम करना चाहते हैं, बच्चों को सीखने के लिए देना चाहते हैं, तो इस टाइप के काम अगर, यानी कि अगर आपको सिर्फ सिंगल ही मॉनिटर अगर लगा करके काम करना है अगर आपको, तो आपके लिए बेहतर होगा लेनोवो का थिंक सेंटर M700, क्योंकि इसके अंदर जो SSD लगी हुई है थोड़ा सा अपग्रेडेड लगी हुई है, इसकी स्पीड आपको बहुत अच्छी मिलने वाली है पिछले वाले के हिसाब से देखा जाए तो। बाकी यूएसबी 3.0 इसके अंदर भी है। दो मॉनिटर कनेक्ट करके आप जो है दोनों ही डीपी से कनेक्ट होगा। अगर आपके मॉनिटर में डीपी नहीं है तो आपको एक कन्वर्टर लेना पड़ सकता है।
Display port to HDMI एक कन्वर्टर या फिर केबल लेना पड़ सकता है, या फिर अगर डिस्प्ले पोर्ट है तो आप डायरेक्ट इससे जो है आप कनेक्ट कर पाएंगे। इस तरीके से जो है आप इसको यूज़ कर सकते हैं। हो सकता है कि जिनका बजट ये कम है, इतना कम है, तो उनके पास जो मॉनिटर होगा वो वीजीए वाला मॉनिटर हो सकता है। तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप जो है इसके अंदर कन्वर्टर एक लगा लेंगे। डिस्प्ले पोर्ट टू वीजीए ये कन्वर्टर आता है, आराम से आप उसको यूज़ कर सकते हैं। फिर डिस्प्ले टू जो है वीजीए केबल भी आता है, जिसको लेकर के आप इसको यूज़ कर पाएंगे। मैं कोशिश करूंगा लिंक देने की, आप वहां से बाय कर सकते हैं। बाकी दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा प्लीज़ आप कमेंट में ज़रूर बताएं। जिनका बजट कम है दस हज़ार के अंदर अंदर, इन दोनों में से कोई सा भी बाय कर सकते हैं अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर भी कर दिया करें। पहली बार चैनल पर आ गए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूं अगले वीडियो में किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ।